हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे सौरमंडल के बारे में। हमारा सौरमंडल आपने देखा होगा पहले यूनिट में एक टॉपिक दिया हुआ है solar system and earth, यानी कि सौरमंडल और हमारी पृथ्वी। तो उसी टॉपिक को आज हम लोग पढ़ेंगे। बिल्कुल आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाया जा रहा है सारी चीज़ें, तो जितनी भी वीडियोज़ आएंगी वो सब इंपॉर्टेंट होंगी। आप अगर वीडियो पूरा देखते हैं तो आप किसी भी शॉर्ट क्वेश्चन का, किसी भी लॉन्ग क्वेश्चन का या वेरी शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर अपने आप दे देंगे, अलग से आपको प्रश्न उत्तर पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। तो आज हम लोग सौरमंडल के बारे में पढ़ेंगे, देखेंगे हमारे सौरमंडल में कौन-कौन से ग्रह हैं, कौन-कौन से उपग्रह हैं और हमारा सौरमंडल कहाँ से कहाँ तक विस्तृत है। सूर्य के बारे में पढ़ेंगे, विभिन्न ग्रहों के बारे में पढ़ेंगे, डिटेल में पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है। इसके पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी। इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं या कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप मैसेज कर सकते हैं। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लास्ट में लाइक कर दीजिएगा अगर पसंद आए तो। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं हमारे सौरमंडल की। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक जो है कि डायग्राम बना हुआ है, पीछे बीच में सूर्य है और उसके चारों तरफ ग्रह हैं। और ये जो लाइन है इसको हम लोग कक्षा बोलते हैं, ऑर्बिट। ओके, ये जो लाइन है ये ग्रह, ग्रहों का एक प्रकार से रास्ता है, इसी को हम लोग कक्षा बोलते हैं। इसी लाइन पे ये ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। सौरमंडल और पृथ्वी, solar system and earth, यही हमारे यूनिट फर्स्ट में टॉपिक है। देखिए, पृथ्वी सौरमंडल का एक सदस्य ग्रह है। सौरमंडल में सूर्य के अलावा आठ ग्रह हैं, पहले नौ थे, मैं आपको आगे बताऊंगा भी कि अब आठ क्यों हो गए। तो ध्यान में रखिएगा, सूर्य के अलावा यानी सूर्य जो है वो एक तारा है और उसके अलावा नौ ग्रह थे पहले, लेकिन अब आठ ही हैं। तो याद रखिएगा, अब आठ ग्रह हैं और सूर्य एक तारा है। तथा सौरमंडल का आकार तस्तरी नुमा है। ये देखिए तस्तरी नुमा है। तस्तरी का मतलब जानते हैं, एक प्लेट टाइप का है, प्लेट।
तो हमारे सौरमंडल का आकार कैसा? तस्तरीनुमा, जिसके मध्य में सूर्य की स्थिति है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब ये चीज़ें आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा, अगर नहीं भी याद रखते हैं तो भी चलेगा, लेकिन याद रखते हैं तो कहा जाएगा आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है। और अगर आप एग्ज़ाम में कॉपी में अगर ये जानकारी लिखते हैं तो इफ़ेक्टिव होगा, प्रभावशाली। सौरमंडल की व्यास 733 करोड़ मील या इसी को 1173 करोड़ किलोमीटर कह सकते हैं के लगभग है। ओके, सौरमंडल कहने का मतलब ये, ये पूरा सौरमंडल है, तो इसकी बात कर रही है, मैंने लाइन खींच दिया। इसकी जो लंबाई है वो 733 करोड़ मील है, या आप मील को अगर किलोमीटर में चेंज करें तो 1173 करोड़ किलोमीटर। कोई एक याद रखिएगा आप, यानी ये सौरमंडल का व्यास है। पृथ्वी सूर्य से 14 करोड़ छियानवे लाख किलोमीटर दूर है। इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, one point four nine six into one hundred eight kilometre, या आप इसको सीधे इस तरह बोल सकते हैं 14 करोड़ छियानवे लाख। सामान्यतः हम लोग 15 करोड़ बोल देते हैं, तो आप मोटे तौर पे याद रखिए पृथ्वी सूर्य से कितने किलोमीटर दूर स्थित है, 15 करोड़ किलोमीटर। इसका व्यास 12,742 किलोमीटर है, औसत घनत्व पाँच दशमलव पाँच दो है। ओके, तो हमारे जो हमारी पृथ्वी है उसका व्यास कितना है, 12,742, और इसका अगर आधा कर देंगे तो त्रिज्या हो जाएगी। अगर कोई पूछे पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है तो 12,742 का आधा कर दीजिए, वो त्रिज्या हो जाएगी। पृथ्वी का घनत्व कितना है, पाँच दशमलव पाँच दो। ये तो अभी मोटी मोटी जानकारी आपको दे रहा हूँ, हम लोग डिटेल में एक एक ग्रह के बारे में पढ़ेंगे सारी चीज़ें। इसको देख लेते हैं थोड़ा सा। हमारा सौरमंडल एक तारे, एक तारे मतलब सूर्य, सूर्य एक तारा है, तो हमारा सौरमंडल एक तारे, आठ ग्रहों, धूमकेतुओं, क्षुद्र ग्रहों और अंतरिक्ष चट्टानों, बर्फ और प्लूटो जैसे कई बौने ग्रहों से मिलकर बना है। तो कहने का मतलब ये हमारे सौरमंडल में क्या-क्या है, तो एक सूर्य है यानी कि एक तारा है, आठ ग्रह हैं, अनेक धूमकेतु हैं, अनेक क्षुद्र ग्रह हैं और कई चट्टानी, बर्फ और प्लूटो जैसे ग्रह भी हैं। बौने ग्रह भी हैं, जैसे प्लूटो जो है पहले उसको ग्रह कहा जाता था, अब उसको बौना ग्रह की श्रेणी में रख दिया गया। हम लोग बात करेंगे आगे कि क्यों रखा गया है, इस पर एक वीडियो आपको अलग से मिल जाएगा। क्योंकि पहले नौ ग्रह थे, अब आठ ही हैं। तो बौना ग्रह जो है प्लेटो को उसी कैटेगरी में शामिल कर दिया गया। पहले प्लेटो को एक ग्रह माना जाता था, लेकिन अब उसको बौना ग्रह कहा जाने लगा, यानी ग्रह की श्रेणी से हटा दिया गया, तो एक ग्रह आपका कम होगा। अब क्यों हटाया गया ये एक अलग विषय है, इसको हम लोग किसी एक वीडियो में समझ लेंगे। अब आठ ग्रह की बात करें तो शुक्र है, ये देखिए, लेकिन उसके पहले बुध, सबसे पहले बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून। यूरेनस को अरुण बोलते हैं, नेपच्यून को वरुण बोलते हैं। ओके, बुध सूर्य के सबसे निकट है, बुध सूर्य के सबसे निकट है, नेपच्यून यानी कि वरुण सबसे दूर है। ग्रह, क्षुद्र ग्रह और धूमकेतु हमारे सूर्य की परिक्रमा करते हैं। वे हमारे सूर्य के चारों ओर एक चपटे वृत्त में घूमते हैं जिसे दीर्घ वृत्त कहते हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगा दीर्घ वृत्त क्या है। पृथ्वी को सूर्य का चक्कर लगाने में एक वर्ष लगता है, बुध केवल अठासी दिनों में सूर्य का चक्कर लगाता है। सबसे प्रसिद्ध बौने ग्रह प्लूटो को सूर्य का एक चक्कर लगाने में दो सौ अड़तालीस वर्ष लगते हैं। ओके, तो देखिए पृथ्वी सूर्य का एक चक्कर लगाने में कितना समय लेती है? तीन सौ पैंसठ दिन, लगभग एक वर्ष। बुध सबसे नज़दीक है सूर्य के, तो ये अठासी दिनों में ही सूर्य का एक चक्कर लगा देता है, यानी एक परिक्रमा अठासी दिनों में। और अगर प्लूटो की बात करें तो ये दो सौ अड़तालीस वर्ष लगाता है। प्लूटो को बौना ग्रह कहा गया है, याद रखिएगा। अब देखिए आकार और संरचना की दृष्टि से सौर मंडल के ग्रहों को दो प्रकारों में विभाजित किया जाता है, आंतरिक ग्रह एवं बाह्य ग्रह। यानी कि टोटल हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं, तो उनमें से चार ग्रह जो हैं वो आंतरिक ग्रह कहलाते हैं और चार जो हैं वो बाह्य ग्रह। अब देखिए चार आंतरिक ग्रह कौन-कौन से हैं? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये आंतरिक ग्रह हैं। आकार में छोटे हैं, यानी ये, ये जो चारों ग्रह हैं आंतरिक ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये आकार में छोटे हैं परंतु उनका घनत्व अधिक है, यानी प्रत्येक का घनत्व चार गुणे एक सौ तीन किलोग्राम मीटर क्यूब या उससे अधिक है। तो ये जो है ये घनत्व होता है। घनत्व क्या होता है आप थोड़ा सा समझ लीजिए। घनत्व का मतलब होता है सघनता। सघन आप जानते हैं, पास पास। मान लीजिए कोई पदार्थ है, ये इसके अणु हैं, अणु परमाणु आप जानते होंगे, अणु कह लीजिए या परमाणु कह लीजिए, ये दूर दूर हैं तो हम कहेंगे इसका घनत्व कम है। लेकिन अगर इसको सघन कर दें, मान लीजिए ये कोई आपका पदार्थ है और इसके अणु जो है या परमाणु बहुत नज़दीक नज़दीक आ जाए। देखिए पहले मैंने दूर दूर बनाए थे, अब नज़दीक नज़दीक बना रहा हूँ, बहुत सटे सटे। तो ये क्या है, अगर बहुत सटे सटे बहुत नज़दीक रहेंगे सारे अणु तो हम कहेंगे बहुत सघन है। सघन का मतलब घना हुआ, और जब घना हुआ कोई चीज़ होता है तो उसी को हम लोग बोलते हैं घनत्व। यानी कि अगर ये सटे हुए रहेंगे तो हम कहेंगे घनत्व अधिक है। तो पृथ्वी, बुध, शुक्र, मंगल ये सभी आकार में भले ही छोटे हैं, लेकिन इनका घनत्व अधिक है, यानी इन ग्रहों के जो अणु परमाणु हैं, जो पदार्थ हैं, वो बहुत ही ज़्यादा कंजेस्टेड हैं, बहुत ही ज़्यादा सटे हुए हैं, घने हैं, इसलिए इनको कहते हैं घनत्व अधिक वाले ग्रह, यानी कि ठोस ग्रह। भाई अगर अणु पास पास में रहेंगे खूब तो कोई चीज़ ठोस हो जाएगी। अभी मान लीजिए कोई अणु जो है वो दूर दूर है ऐसे, तो ऐसा किस में होता है? या तो तरल पदार्थ में होता है या तो गैसीय पदार्थ में। आपने देखा होगा, फिजिक्स में पढ़ा होगा ग्यारह बारह में कि गैसीय अवस्था, तरल अवस्था और ठोस अवस्था क्या होता है। तो जो ठोस होगा उसमें अणु पास पास होंगे, यानी घनत्व उसका अधिक होगा। तो हमारी पृथ्वी हो गई, बुध हो गया, शुक्र हो गया, मंगल हो गया, ये सब ठोस पदार्थों से निर्मित हैं। ये देखिए, अब दूसरा देखिए, बाह्य ग्रह जो हैं बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये आकार में बड़े हैं परंतु उनका घनत्व बहुत कम है। आकार में बड़े हैं, घनत्व कम है। उदाहरण के लिए बृहस्पति की अर्धव्यास पृथ्वी एवं आयतन से क्रमशः दस गुना एवं हजार गुना अधिक है। देखिए बृहस्पति की जो अर्धव्यास है वो दस गुना अधिक है पृथ्वी से, और आयतन जो है वो हजार गुना अधिक है, फिर भी घनत्व पृथ्वी से कम है। ओके, शनि का घनत्व तो जल के घनत्व से भी कम है। प्लूटो इसका अपवाद है, आकार छोटा है परंतु घनत्व अधिक है। आठ ग्रहों में यदि बृहस्पति को, जो आकार में सबसे बड़ा है, केंद्र में ले लें तो उसके दोनों ओर ग्रहों का आकार छोटा होता जाता है। मंगल इसका अपवाद है। अब इस लाइन का मतलब क्या है? ये अपना है बृहस्पति, अगर हम इसको केंद्र में ले लें, क्या कह रहा है देखिए, आठ ग्रहों में यदि बृहस्पति को केंद्र में ले लें, केंद्र में मतलब बड़े केंद्रीय संदर्भ में ले लें, यानी कि उसको बीच में ले लें, तो ये देखिए, ये जो ये अपना जो है कि बृहस्पति है और इसको हमने बीच में ले लिया। तो होता क्या है कि दोनों ओर ग्रहों का आकार छोटा होता चला जाता है। अब देखिए इधर देखिए, ये इससे छोटा, ये इससे छोटा, ये इससे छोटा और ये इससे छोटा, यानी इधर भी ग्रह छोटे होते चले गए हैं, इधर भी ग्रह छोटे होते चले गए। ये देखिए, ये इससे छोटा, इससे छोटा, इससे छोटा, बस एक अपवाद है मंगल। मंगल जो है ये बीच में आ गया, ये देखिए, इसको होना चाहिए पृथ्वी के बाद और शुक्र के बाद, तो सही बैठता है, लेकिन एक अपवाद है, बाकी सारी चीज़ें सही हैं। सबसे बड़ा ये है, इससे छोटा, इससे छोटा, इससे छोटा, इससे छोटा। फिर देखिए अगर मंगल को हटा दें तो ये देखिए बृहस्पति से छोटा पृथ्वी, पृथ्वी से छोटा शुक्र, शुक्र से छोटा बुध। अब इसमें जो है मंगल बीच में आ जाता है, ये अपवाद है, बाकी आप सारी चीज़ें जो लिखा हुआ है वही मैंने आपको समझा दिया। अब देखिए ये थोड़ा समझ लीजिए, जो मैंने आपको बताया कि बाह्य ग्रह और आंतरिक ग्रह, तो उनमें कॉन्सेप्ट वाले जो चीज़ है वो आपको मैं समझा देता हूँ थोड़ा सा। गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार ग्रह जितना ही अधिक बृहदाकार होगा उसका गुरुत्वाकर्षण बल उतना ही अधिक होगा, परिणाम स्वरूप उसके आंतरिक भाग में दबाव उतना ही अधिक होगा, जिस कारण बृहदाकार ग्रह का घनत्व भी अधिक होगा। अब इसको आप समझिए पहले क्या कह रहा है। देखिए ये कह रहा है कि गुरुत्वाकर्षण का नियम ये है, आप ध्यान से सुनिए, गुरुत्वाकर्षण का नियम है कि कोई पदार्थ है वो जितना बड़ा होगा उसका गुरुत्वाकर्षण बल उतना ही अधिक होगा। मतलब कोई पदार्थ है, कोई गोला है, जितना बड़ा होगा उसका गुरुत्वाकर्षण उतना ही अधिक होगा, और गुरुत्वाकर्षण अधिक होगा तो आंतरिक भाग में लगने वाला दबाव बल यानी दबाव अधिक होगा, और जब दबाव अधिक होगा, मान लीजिए ये कोई गोला है, बड़ा है तो इसका गुरुत्वाकर्षण बल अधिक होगा, तो अंदर की ओर लगने वाला जो अंदर की ओर जो लगने वाला दबाव है वो भी अधिक होगा। तो जब अंदर की ओर लगने वाला दबाव अधिक होगा तो क्या होगा कि ये अणु पास पास में आएंगे यानी सटेंगे, तो उसका घनत्व अधिक हो जाएगा। नियम ये कहता है, आप समझ पे आए कि नियम क्या कहता है कि अगर आकार बड़ा होगा तो दबाव अधिक होगा, और दबाव अधिक होगा तो घनत्व अधिक होगा। कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है आकार बड़ा होने पे घनत्व अधिक होगा, ये नियम है। लेकिन फिर भी उल्टा नियम है, होता उल्टा है। नियम तो ये है लेकिन होता उल्टा है। आपने देखा कि बृहस्पति जो है या शनि जो है वो पृथ्वी से बड़े ग्रह हैं, लेकिन उनका घनत्व कम है, जबकि होना ज़्यादा चाहिए। भाई ये नियम तो यही बताता है कि आकार बड़ा तो घनत्व बड़ा, लेकिन होता उल्टा है वास्तव में। शनि हुए, बृहस्पति हुए, अरुण हुए, वरुण हुए, इनका घनत्व बहुत कम है जबकि आकार बड़ा है। तो ऐसा इसलिए होता है, अब यहाँ बताया गया है कारण, ये देखिए, बृहदाकार ग्रहों की रचना हल्के तत्वों यानी हाइड्रोजन, हीलियम और हाइड्रोजन यौगिक जैसे जल, अमोनिया, मीथेन से हुई है, जबकि आंतरिक ग्रह जो हैं यानी पृथ्वी, मंगल, शुक्र, बुध, इन सब का जो निर्माण है वो भारी पदार्थों से जैसे सिलिकेट एवं धातुओं से हुआ है। ओके, तो इसलिए जो है कि घनत्व अधिक और कम है। I hope आप समझ गए होंगे कि जो बाह्य ग्रह हैं शनि, बृहस्पति, अरुण, वरुण, ये बड़े हैं लेकिन इनका घनत्व कम इसलिए है क्योंकि इनकी रचना गैसीय पदार्थों से हुई है। हीलियम, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के यौगिक, अमोनिया, मीथेन, इन सबसे इनका निर्माण हुआ है। लेकिन जो आंतरिक ग्रह हैं पृथ्वी, मंगल, शुक्र, बुध, ये सब आंतरिक ग्रह हैं, इनका निर्माण ठोस पदार्थों से हुआ, जैसे लोहे से, तांबे से, एल्यूमिनियम से, सिलिकेट से, धातुओं से, पत्थर से, इसलिए इनका घनत्व अधिक है। तो ये कॉन्सेप्ट है। I hope अब आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए, सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर पश्चिम से पूरब की ओर घूमते हैं, अर्थात घड़ी की सुइयों के विपरीत दिशा में। घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। मान लीजिए ये सूर्य है, ये मान लीजिए सूर्य है, तो घड़ी किधर चलती है? घड़ी की सुई इधर चलती है, लेकिन ग्रह कैसे घूमते हैं? इस टाइप के। ओके, यानी कि ग्रह जो घूमते हैं वो पश्चिम से पूरब घूमते हैं। केवल शुक्र और अरुण इसके अपवाद हैं क्योंकि ये पूरब से पश्चिम दिशा में भ्रमण करते हैं। इसी तरह उपग्रह अपने पिता ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करते हैं, यानी जैसे ग्रह सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं वैसे ही उपग्रह जो होते हैं वो अपने ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। तो कहने का मतलब ये है जो जितने भी ग्रह हैं वे सभी ग्रह पश्चिम से पूरब की ओर सूर्य की ओर घूमते हैं, लेकिन दो ग्रह ऐसे हैं शुक्र और अरुण, ये जो है पूरब से पश्चिम की दिशा में घूमते हैं। अब ये देख लीजिए, ये एन सी ई आर टी का दिया हुआ है चित्र। ये देखिए, ये सूर्य है, सबसे छोटा ग्रह बुध है और सबसे निकट है। फिर उसके बाद शुक्र आता है, फिर पृथ्वी तीसरे नंबर पर, फिर मंगल आता है, फिर यहाँ बृहस्पति। अब देखिए बृहस्पति और मंगल के बीच में, ये देखिए ये बृहस्पति और ये मंगल, इन दोनों के बीच में एक पट्टी है, ये इसको क्षुद्र पट्टी बोलते हैं, क्षुद्र ग्रह की पट्टी। तो ये कई बार पूछा गया है क्षुद्र ग्रह पट्टी किसके किसके बीच में पाई जाती है, तो बृहस्पति और मंगल के बीच में। फिर बृहस्पति के बाद शनि है, इसके चारों तरफ छल्ले पाए जाते हैं। फिर उसके बाद यूरेनस यानी अरुण, फिर नेपच्यून यानी वरुण, सबसे दूर जो है नेपच्यून है।
ओके, तो ये जो चारों हैं ये ठोस पदार्थों से निर्मित है, इनका घनत्व अधिक है, आकार छोटा है, भारी ग्रह कहलाते हैं, आंतरिक ग्रह कहलाते हैं। ये जो चारों हैं इनका आकार बड़ा है लेकिन घनत्व कम है, ये गैसीय ग्रह कहलाते हैं, बाह्य ग्रह कहलाते हैं। इनका निर्माण जो हुआ है गैसों से हुआ है। अब हम बात करते हैं सूर्य के बारे में। बेसिकली सूर्य क्या है? तो सूर्य क्या है? मध्यम आयु का तारा है। ओके, सबसे पहले सूर्य क्या है? एक तारा है। इसका व्यास तेरह दशमलव नौ लाख किलोमीटर है। मान लीजिए ये सूर्य है तो व्यास क्या होता है? ये होता है आर पार। तो ये जो इसकी लंबाई है ये तेरह दशमलव नौ लाख किलोमीटर है। अगर इसका आधा कर दें, ये मान लीजिए इसका आधा कर दें, ये केंद्र मान लें, तो इसका आधा जो है ये, ये त्रिज्या है, और इसको पूरा कर दें तो ये व्यास है। तो व्यास है तेरह दशमलव नौ लाख, तो इसका आधा कर देंगे तो त्रिज्या आ जाएगी। सूर्य की वर्तमान आयु लगभग चार दशमलव सात अरब वर्ष है, यानी इतने वर्ष पहले सूर्य बना था। तो आज सूर्य कितने वर्ष का हो गया? चार दशमलव सात अरब वर्ष। सूर्य के द्रव्यमान का सत्तर दशमलव छः प्रतिशत भाग हाइड्रोजन एवं सत्ताईस दशमलव चार प्रतिशत भाग हीलियम से बना है। ओके, इस चीज़ को याद रखना। सत्तर दशमलव छः प्रतिशत भाग हाइड्रोजन का बना है सूर्य का, और सत्ताईस दशमलव चार प्रतिशत भाग हीलियम से, और बाकी अन्य तत्व हैं। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में आठ मिनट बीस सेकंड लगते हैं और सूर्य अपने अक्ष पर पश्चिम से पूरब की ओर घूमता है। ओके, तो सूर्य भी स्थिर नहीं है, सूर्य भी घूमता है। एक solar system करके ऐप आता है, उसको आप देख लीजिए, प्ले स्टोर पे आपको ऐप मिल जाएगा। तो solar system करके ऐप है, उसको इंस्टॉल कीजिए मोबाइल में। उसमें आप यूनिवर्स को अच्छे से देख सकते हैं, ग्रहों को देख सकते हैं, कौन सा ग्रह कहाँ पे है और सूर्य कैसे घूमता है, आपको सब कुछ वहाँ पे मालूम पड़ जाएगा। अब ये देखिए यहाँ पे सूर्य स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं सूर्य के बारे में। सूर्य की संरचना छह क्षेत्रों में वर्गीकृत है। केंद्र, विकिरण क्षेत्र, संवहनीय क्षेत्र, प्रकाश मंडल, क्रोमोस्फीयर और कोरोना। यानी जब सूर्य के अंदर स्ट्रक्चर की बात करते हैं, अंदरूनी स्ट्रक्चर की बात करते हैं, तो छह भागों में बांटा जा सकता है।
ये देखिए सबसे अंदर का भाग क्या है, कोर, इसको केंद्र बोलते हैं। ये देखिए केंद्र है, ये कोर है। फिर उसके बाद विकिरण जोन, ये देखिए केंद्र के बाद विकिरण जोन, विकिरण जोन ये है, रेडिएटिव जोन इसको बोलते हैं। फिर आता है कन्वेक्टिव जोन यानी संवहनीय क्षेत्र। फिर प्रकाश मंडल आता है, ये देखिए फोटोस्फीयर, फिर क्रोमोस्फीयर, फिर सबसे लास्ट में कोरोना आता है। तो इसके छः स्ट्रक्चर हो गए, इसको आप एक बार अच्छे से देख लीजिए। तो यहाँ मैंने इंग्लिश में लिख रखा है और यहाँ हिंदी में। सूर्य के केंद्र का तापमान 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस है। ये सारी चीज़ें याद रखने वाली हैं। ओके, तो इसको मैं जल्दी से पढ़ के आगे बढ़ता हूँ। तो सूर्य का जो केंद्र है यानी कोर जो है उसका ताप 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस है, जो नाभिकीय संलयन के अनुकूल है। सूर्य के केंद्र का तापमान बाह्य परत यानी प्रकाश मंडल से अधिक होता है। सूर्य का जो भाग हमें दृष्टिगोचर होता है उसे प्रकाश मंडल कहते हैं। तो ये भाग, ये, ये फोटोस्फीयर जो है, यही भाग हमको दिखता है बाहर से, तो इसको हम लोग प्रकाश मंडल या फोटोस्फीयर कहते हैं। इसका तापमान लगभग पचपन हज़ार डिग्री सेल्सियस होता है। प्रकाश मंडल में ही सौर कलंक पाए जाते हैं। सौर कलंक यानी काले धब्बे। ओके, क्रोमोस्फीयर का आरंभ प्रकाश मंडल के उस ऊपरी परत से होता है जहां ऋणात्मक हाइड्रोजन कम हो जाते हैं। तो क्रोमोस्फीयर का जो शुरुआत होता है प्रकाश मंडल के ऊपरी परत से होता है। ये देखिए, ये प्रकाश मंडल है और इसके बाद से क्रोमोस्फीयर की शुरुआत होती है, वही चीज़ लिखा हुआ है। अब देखिए ये चीज़ याद करने वाली है, क्रोमोस्फीयर में गैसों के उठते हुए प्रवाह को स्पिक्यूल कहा गया है। स्पिक्यूल, क्रोमोस्फीयर में गैसों के उठते हुए प्रवाह को स्पिक्यूल कहा गया है। तो अगर आपसे पूछे कि स्पिक्यूल कहाँ पाया जाता है, तो क्रोमोस्फीयर में पाया जाता है। कभी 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 इस मंडल में तीव्र गहनता का प्रकाश उत्पन्न होता है जिसे सौर ज्वाला की संज्ञा दी जाती है। क्रोमोस्फीयर और कोरोना के बीच 100 किलोमीटर की एक संकीर्ण पट्टी पाई जाती है जहां पर तापमान अचानक से बढ़ता है। प्रकाश मंडल का बाहरी भाग जो केवल सूर्य ग्रहण के समय दिखाई देता है उसे कोरोना या क्रीट कहते हैं। तो ये ये देखिए, ये जो काला काला भाग है इसी को कोरोना कहते हैं।
अब फोटोस्फीयर की बात कर लेते हैं। फोटोस्फीयर यानी प्रकाश मंडल की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। यह एक गैसीय संरचना है और इसमें 90 परसेंट यानी 90 प्रतिशत हाइड्रोजन, 9 प्रतिशत हीलियम, 1 प्रतिशत अन्य भारी तत्व होते हैं। फोटोस्फीयर सूर्य की बाह्य प्रकाशित सतह को कहा जाता है। यहाँ फोटान की अधिकता पाई जाती है। फोटोस्फीयर की सतह समान मोटाई वाली न होकर आसमान है, जिसमें अनगिनत छोटे छोटे प्रकाश कण होते हैं जिन्हें ग्रैन्यूल कहा जाता है। इसको याद रखिएगा, ग्रैन्यूल किसे कहते हैं, ग्रैन्यूल किसे कहते हैं? तो फोटोस्फीयर जो यानी प्रकाश मंडल होता है वो समान मोटाई वाली ना होकर आसमान मोटाई वाला होता है, यानी कहीं ज़्यादा मोटा है, ये मान लीजिए ऐसे है तो कुछ इस तरह का होता है। अब ये जो है ये आपका क्या है, ये प्रकाश मंडल है। तो देखिए यहाँ ज़्यादा मोटाई हो गई तो यहाँ कम हो गई, तो असमान मोटाई होती है। उसमें छोटे-छोटे प्रकाश के कण पाए जाते हैं जिसे ग्रैन्यूल कहते हैं। तो ग्रैन्यूल कहाँ पाए जाते हैं? फोटोस्फीयर में। फोटोस्फीयर में ठंडे एवं काले धब्बों को सौर कलंक या सौर धब्बा कहते हैं। गर्म एवं प्रकाशित भाग को फैकुला कहते हैं। ओके, गर्म एवं प्रकाशित भाग को फैकुला कहते हैं। सौर कलंक की खोज सर्वप्रथम गैलीलियो ने की थी। प्रकाश मंडल में पाए जाने वाले सौर कलंक में काले केंद्र को अम्ब्रा कहते हैं तथा इनके चारों ओर हल्के रंग का क्षेत्र होता है जिसे पुनुम्ब्रा कहते हैं। तो मैं जा, जानता हूँ थोड़ा सा इसमें जो फैक्ट है वो ज़्यादा हो रहा है, तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सारी चीज़ें बताने का प्रयास करूँगा ताकि जानकारी आपको रहे। तो अम्ब्रा किसे कहते हैं, पुनुम्ब्रा किसे कहते हैं, ग्रेनुल किसे कहते हैं, फैकुला किसे कहते हैं, ये सब आपके पीसीएस के एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। तो आज हम लोग इतना ही रखते हैं और ग्रहों के बारे में हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी, लगभग 26 मिनट का हो चुका है। और आज हम लोगों ने सौरमंडल के बारे में पढ़ा, बेसिकली सूर्य के बारे में हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा। और अगले वीडियो में हम लोग बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, इन सभी के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। तो अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।